Hello guys, welcome back to our channel. दोस्तों ये realme 7 डिवाइस है एंड realme 7 डिवाइस के साथ साथ कुछ और डिवाइसेस के लिए दिसंबर के लास्ट वीक में realme ui 2.0 और android 11 का जो बीटा टेस्टिंग का अपडेट है वो कुछ 200-300 सिलेक्टेड लकी यूजर्स के लिए अपडेट को रोल आउट किया गया था। और अभी मेरे डिवाइस में ये अपडेट अभी तक मुझे नहीं मिला है। तो आज की इस वीडियो में लाइव आपको realme 7 डिवाइस में realme ui 2.0 और जो android 11 का अपडेट है कैसे आपको विदाउट एनी प्रॉब्लम के मैनुअली इंस्टॉल करना है, बिल्कुल simple easy and official method आपको बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक आप देखते रहिए। साथ में इंस्टॉल करते टाइम हम ये भी चेक करेंगे क्या कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती है एंड अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद डिवाइस में जो डाटा है वो इरेज होगा या फिर नहीं। सब कुछ लाइव आपके सामने पूरी प्रोसेस को मैं कंप्लीट करूंगा, तो वीडियो को एंड तक आप देखते रहिए। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए वीडियो जरूर से लाइक कीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन पर सेलेक्ट कीजिए ताकि realme 7 में कोई भी अपडेट आए तो उसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। और अगर आपको realme 7 का लास्ट अपडेट का बैटरी ड्रेन टेस्ट देखना है तो ये वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो इस वीडियो के बाद आप एक बार ही चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने एप्लीकेशन फॉर्म में भी अप्लाई किया था एंड मैं परेशान हो चुका हूँ realme ui 2.0 के अपडेट का वेट करते करते, लेकिन अभी आप देख सकते हैं अभी तक मुझे यहाँ पर कोई भी अपडेट नहीं मिला है। तो दोस्तों अपडेट को इंस्टॉल करने के लिए सिंपली सबसे पहले आपको फाइल को डाउनलोड कर लेना है जिसका कि साइज़ 2.9 GB के अप्रोक्स है। तो जो फाइल का लिंक है वो आपको हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। तो सिंपली टेलीग्राम में आपको सर्च करना है MD Talk Official Realme लिखकर ये DP आपको मिल जाती है एंड मेंबर्स वगैरह डिटेल्स आप चेकआउट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी। टेलीग्राम अगर आप यूज़ नहीं करते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं, फाइल का लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों ऑलरेडी मैंने जो फाइल है उसको डाउनलोड कर लिया है, तो अभी फाइल मैनेजर में एंटर कर लेते हैं एंड जहाँ पर आपने फ़ाइल डाउनलोड की है सिंपली उसको सर्च कर लेना है। तो ये फाइल है 2.9 GB की, तो इसको ऑलरेडी मैंने डाउनलोड करके रखा है। अभी आप देख सकते हैं अपग्रेड नाउ का ऑप्शन आपको मिलेगा, इस पर क्लिक करके सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। और दोस्तों अपडेट को इंस्टॉल करते टाइम आपको बस ये ध्यान रखना है आपके डिवाइस की जो बैटरी है 40% या उससे ऊपर होनी चाहिए, अगर कम है तो ऐसे में अपने डिवाइस को आप चार्जिंग पर लगाकर अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों सब कुछ आपके साथ यहाँ पर लाइव होगा, वीडियो में लाइव आप देख सकते हैं डिवाइस यहाँ पर रिबूट हो चुका है। तो वीडियो को थोड़ा स्किप करेंगे एंड थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। गाइज अभी आप देख सकते हैं जो टाइम यहाँ पर वो आ चुका है एंड अपडेटिंग जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो यहाँ पर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है।
दोस्तों आप देख सकते हैं फाइनली जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो पूरी कंप्लीट हो चुकी है। तो चेक करेंगे अपडेट इंस्टॉल हुआ है या फिर नहीं, एंड इंस्टॉल करने के बाद जो डिवाइस का डाटा है वो इरेज हुआ है या फिर नहीं, या पहले की तरह सेम आपको मिल जाता है। तो गाइज आप देख सकते हैं फाइनली Realme UI 2.0 और जो Android 11 का अपडेट है C.02 का ये अपडेट आपको मिल जाता है। Realme 7 डिवाइस में हमने मैनुअली इंस्टॉल कर लिया है। एक बार हम डाटा को भी हम चेक कर लेते हैं। तो स्टोरेज के अंदर चलते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर 46 GB के ऊपर यहाँ पर डाटा यूज्ड है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी कुछ भी डाटा इरेज नहीं हुआ है। इमेजेस भी आप देख सकते हैं, वीडियोस भी आप देख सकते हैं, चार जी बी के ऊपर साइज़ है। तो अगर आप मैनुअली इंस्टॉल करेंगे तो कुछ भी आपका जो डाटा है आप देख सकते हैं कोई भी डाटा यहाँ पर इरेज नहीं हुआ है। जो भी इमेजेस हैं, जो भी आपके कॉन्टैक्ट्स है, मेल्स है, सब कुछ आपको प्रॉपरली पहले की तरह मिल जाएगी।
और दोस्तों मेरे पास इन्फॉर्मेशन आई है कि Realme 7 के Realme UI 2.0 Android 11 के जो अपडेट की फ़ाइल है और Realme Narzo 20 Pro device पे भी वर्क कर जाती है। तो मेरे पास Narzo 20 Pro device नहीं है, तो अगर आपके पास है तो अपनी रिस्क पर आप अपने डिवाइस में इस फाइल को डाउनलोड करके अगर आपका डिवाइस में इंस्टॉल हो जाता है तो अच्छी बात है, वरना आपको वेट करना पड़ेगा अपडेट के लिए। तो दोस्तों ये मैनुअल मेथड था, काफ़ी अच्छा यहाँ पर ऑफिशियल मेथड है, कुछ भी आपको नहीं करना है, सिंपल सा मेथड है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आगे के भी फ्यूचर के अपडेट्स आपको मिलेंगे। और दोस्तों आप देख सकते हैं जो नोटिफिकेशन पैनल है, कंट्रोल सेंटर है, वो भी Realme UI 2.0 का कुछ ऐसा आपको मिल जाता है। लेकिन दोस्तों इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद जो अपडेट के बग्स हैं, सिस्टम UI के इंटरनल बग्स हैं, वो आपको ज़रूर से मिल सकते हैं। जिन्होंने डिवाइस में इस अपडेट को इंस्टॉल किया है तो उनका मैंने एक्सपीरियंस पूछा तो उन्होंने बताया कि अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो पहले जैसी बेटर आपको नहीं मिलती है एंड कुछ और भी प्रॉब्लम्स मिल जाते हैं डिस्प्ले से रिलेटेड। तो जो भी बग्स हैं उनको मैं चेक करूंगा एंड अगली वीडियो जल्दी आएगी इसका full review, battery drain test, Realme UI 2.0 के अपडेट के बाद गेमिंग रिव्यू एंड क्या कुछ फीचर्स आपको मिल जाते हैं। जो फीचर्स यहाँ पर आपको मिले हैं वही सेम फीचर्स आपको बाकी डिवाइसेस में भी मिलेंगे। तो फीचर्स की वीडियो, ये सारी वीडियो जल्दी आ जाएगी, 2-3 दिन में, मैक्सिमम 1 वीक के अंदर सारी वीडियोस आपको चैनल पर अपलोड देखने को मिल जाएगी। तो उसके लिए आप वेट कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन का ऑप्शन मिलता है उस पर आपको क्लिक करना है, ऑल बटन पे आपको सिलेक्ट करना है ताकि कोई भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं पर्सनलाइजेशंस के अंदर कुछ ऐसा लेआउट आपको मिल जाता है। और इसके अलावा दोस्तों और भी काफ़ी सारे फीचर्स आपको मिलते हैं, कैमरा एप्लीकेशन में भी चेंजेस आपको मिल जाते हैं। तो क्या कुछ चेंजेस है अगली वीडियो में डिटेल में आपको बताऊंगा। तो आज की वीडियो में के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को यार ज़रूर से लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना और कमेंट करके बताइए कि आपके डिवाइस में ये अपडेट इंस्टॉल हुआ है या फिर नहीं। तो आज की वीडियो में के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड टेक केयर।